एक ट्रेन 90 किलोमेटर प्रति घंटा की गती से चलती है, एक प्लेटफार्म और एक पुल को क्रम से 30 सेकंड और 36 सेकंड में पार करती है जिस प्लेटफार्म की लंबाई पुल की लंबाई से आधी हो तो ट्रेन की लंबाई ग्याद की दिए तो माना ट्रेन की लंबाई L T है ट्रेन की लंबाई L T हमारी है प्लेट फॉर्म की लंबाई और L B यानि ब्रिज की लंबाई प्ल की लंबाई अब लगाएंगे हम कि जब कोई ट्रेन किसी प्ल या प्लेट फॉर्म को पार करती है तो अपनी लंबाई प्लस प्ल की लंबाई की बरावर दूरी ते करती है तो पहले ट्रेन की चाल 90 किलोमिटर पर आवर दी है तो गंटे दी है इसको हमें मीटर पर सेकंड में बदलना आए तो नब्भे में पांच बटी अठारे का बुणा कर देंगे तो ये मीटर पर सेकंड में आ जाएगा तो अठारे पांच नब्भे और पचम 25 मीटर पर सेकंड अब ट्रेन प्लेटफोर्म को पार करती है 30 सेकंड में तो 30 सेकंड समय बरावर दूरी तो ट्रेन की लंबाई प्लस प्लेटफोर्म की लंबाई पटे ट्रेन की चाल 25 क्रोस मल्टिप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा एल टी प्लस एल पी बरावर पच्चिती पिचेत्तर 750 ये हमारा पहला समीकड होगा दूसरा प्लेट फॉर्म को किसी प्ल को पार कर रही है तो 36 सेकंड में तो ल टी प्लस एल बी लेंथ ओप्ट्रेन प्लस लेंथ ऑफ ब्रिज अपन उसकी चाल 25 तो यहां से हमें मिलेगा लेंथ ओप्ट्रेन प्लस लेंथ of bridge equal to 25 गुणा 36 तो 25 चिक एक से 50 पंदरे के रिया गया 55 पंदरे हमारा हो गया 90 तो यह आ गया 900 अब हमारे पास दो समीकन हैं यह भी दिया हुआ है कि यह प्लेटफों की लंबाई पुल की लंबाई से आदी है यह लेंथ आफ प्लेटफों एक्वल टू लेंथ आफ ब्रिज बाई टू यह भी दिया हुआ है यह मेरा तीसरा एक्विशन हो जाएगा हमारा तो इस तरह से हमें इनको शॉल करना है फर्स्ट एवम सेकंड को गठा देने पर तो गठाने पर हमारा यह ल्टी ल्टी कट जाएगा और ल्पी मानस ल्बी बरावर आजाएगा साथ सो पचास में सिर्नोगेस हो गई तो मानस का डिड़ सो यहाँ पर ल्पी की जाएपर रह देंगी ल्बी वाई टू जोके हमें दिया हुआ है मानस ल्बी बरावर एक से पचास यह बचेगा मानस ल्बी वाई टू बरावर एक से पचास मानस से मानस कट गया LB और आवर आजाएगा हमारा length of bridge 1500 गुणा तो 150 इंटू 2 300 मीटर और इसको हम रख देंगे किसी पहले समेकण में तो L T length of train plus length दूसरे में रखेंगे length of bridge equal to 900 तो length of train में आसानी से मिल जाएगी यह 300 है हमारी और 900 length of train आगई 900 मानस 300 बरावर 600 मीटर तो इस तरह से हमने निकाला train की लंबाई 600 मीटर है योकि option हमें C में दिया हुआ है तो विद्धार्तियों इस तरह से हमने इस प्रेशन को हल किया आसा करता हूँ आपको समझ में है होगा विद्धार्तियों पसंद है तो लाइक सेयर एम चैल को सब्सक्राइब जरू करें धन्यवाद करता हुआ हुआ है